हेलो दोस्तों और प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम असमान हर वाली भिन्नों को घटाना सीखेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। बच्चों, दो बटे तीन और तीन बटे पाँच दो असमान हर वाली भिन्नें हैं। दो बटे तीन में से हमको तीन बटे पाँच भिन्न को घटाना है। बच्चों, जब दी गई भिन्नों के हर असमान होते हैं तो हम भिन्नों को घटाने से पहले उनके असमान हरों का एलसीएम यानी कि लघुत्तम समापवर्त्य ज्ञात कर लेते हैं। दी गई भिन्नों के असमान हर हैं तीन और पाँच, तो आइए तीन और पाँच का एलसीएम ज्ञात करते हैं। तीन एकम तीन, पाँच नहीं जाएगा, इसको ऐसे ही लिख लेंगे। फिर पाँच से एक ऐसे ही लिख लेंगे, पाँच एकम पाँच। तो बच्चों तीन और पाँच का एलसीएम होगा तीन गुणे पाँच बराबर पंद्रह। अब बच्चों हमें इन भिन्नों के हरों को पंद्रह में परिवर्तित करना है। तो दो बटे तीन भिन्न के हर को पंद्रह में परिवर्तित करने के लिए पाँच से गुणा करेंगे और साथ ही साथ इसके अंश में भी पाँच से ही गुणा करेंगे। इसके बाद बच्चों तीन बटे पाँच भिन्न के हर को पंद्रह में परिवर्तित करने के लिए तीन से गुणा करेंगे और साथ ही साथ इसके अंश में भी तीन से ही गुणा करेंगे। अब बच्चों दो पंजे दस, तीन पंजे पंद्रह, तीन तिया नौ, पाँच तिया पंद्रह, हर को एक साथ लिख लेते हैं। दस माइनस नौ बराबर एक बटे पंद्रह। आइए बच्चों इसको एक और उदाहरण से समझते हैं। पाँच बटे छः में से दो बटे तीन भिन्न को घटाना है हमको। यहाँ इन दोनों भिन्नों के हर असमान हैं, इस भिन्न का हर छः और इस भिन्न का हर तीन है। तो सबसे पहले हमें छः और तीन का एलसीएम ज्ञात करना होगा। तो आइए छः और तीन का एलसीएम ज्ञात कर लेते हैं। तो बच्चों छः और तीन का एलसीएम होगा दो गुणे तीन, दो तिया छः, पाँच बटे छः। इस भिन्न का हर पहले से ही छः है तो इसको ऐसे ही रहने देंगे। दो बटे तीन तीन को छः में परिवर्तित करने के लिए दो से गुणा करेंगे, साथ ही साथ अंश में भी दो से गुणा करेंगे। अब बच्चों पाँच बटे छः माइनस दो दूनी चार बटे तीन दूनी छः। अब ये दोनों हमें समान हर वाली भिन्नें मिल गई हैं। एक बार हर को लिख लेंगे, फिर पाँच माइनस चार, पाँच में से चार जाने पर एक मिलेगा। इस प्रकार बच्चों बहुत ही आसानी से हम असमान हर वाली भिन्नों को घटा सकते हैं। बच्चों ये आपका होमवर्क है, आपको इन असमान हर वाली भिन्नों को घटाना है। उम्मीद है बच्चों आपको असमान हर वाली भिन्नों को घटाना अच्छे से आ गया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thank you.